नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज आप सभी के बीच समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा 2021 के संबंध में अत्यंत ही महत्वपूर्ण रणनीति पर चर्चा करने वाली हूँ। अब वह रणनीति है कि किस प्रकार से यदि आप अभी से निबंध की तैयारी करते हैं तो अवश्य ही आप 2021 में होने वाले समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा में हिंदी निबंध में आप बेहतर प्रदर्शन कर पाए, बल्कि अधिकतम अंक प्राप्त कर आप अवश्य ही न सिर्फ सफल हो बल्कि बेस्ट रैंक भी क्रिएट करें। तो आइए जानते हैं साथियों, निबंध लिखने की कला तथा वह स्रोत जिसके माध्यम से हम निबंध को बेहतर तरीके से लिखते हैं। तो सबसे पहले जानिए, आप सभी को निबंध से संबंधित सिलेबस की जानकारी होनी चाहिए, टॉपिक से रिलेटेड जानकारी होनी चाहिए। जब तक इस चीज़ का सिनेरियो क्लियर नहीं होगा तब तक साथियों आप बेहतर निबंध नहीं लिख पाएंगे। तो आइए जानते हैं इसके सिलेबस के बारे में। साथियों, आप सभी को अवगत कराना है कि तीन निबंध इस परीक्षा में आप सभी के बीच पूछा जाना है, ठीक है। तीन पार्ट होगा, part one, part two and part three, और तीनों पार्ट से साथियों एक एक निबंध आप सभी को लिखना होगा, ठीक है। तो आइए जानते हैं पार्ट वन में वे कौन से ऐसे पोर्शन है, पार्ट टू में वे कौन से ऐसे पोर्शन है, पार्ट थ्री में ऐसे कौन से पोर्शन है जिसकी तैयारी के माध्यम से आप तीनों निबंध इतना बेहतर लिखेंगे कि निश्चित रूप से बेहतर अंक पाएंगे। तो पहले पार्ट में आप देख रहे हैं यहाँ पर साहित्य और संस्कृति। दूसरा पार्ट वन में ही जो दूसरा है टॉपिक वो है सामाजिक क्षेत्र। तीसरा टॉपिक है राजनीतिक क्षेत्र, ठीक है। अब आते हैं पार्ट टू। पार्ट टू में देख रहे हैं पहला भाग है विज्ञान, पर्यावरण एवं प्रौद्योगिकी। पार्ट टू के पार्ट सेकंड मतलब कि ख में आर्थिक क्षेत्र है और ग में कृषि एवं व्यापार से रिलेटेड टॉपिक दिया गया है, ठीक है। और पार्ट थ्री में साथियों आप देख रहे हैं तीन टॉपिक फिर से समायोजित किया गया है, ठीक है, जिसमें पहला है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, प्राकृतिक आपदाएं और तीसरा जो है वह राष्ट्रीय विकास योजनाएं से संबंधित है। तो आइए जानते हैं इन तीनों टॉपिक को बेहतर तरीके से कैसे समझकर हर एक टॉपिक का एक समग्र अध्ययन करने के साथ बेहतर निबंध लिखें। तो पहले पहले मैं आप सभी को प्रथम टॉपिक को ले जाती हूँ, अर्थात प्रथम भाग के प्रथम टॉपिक पर, जिसमें लिखा है साहित्य और संस्कृति। साथियों, ऑलरेडी मेरे द्वारा आप सभी को बताया जा चुका है कि यदि आप साहित्य में रुचि नहीं रखते हैं, बावजूद आप उन तमाम महत्वपूर्ण स्लोगन को अवश्य ही ध्यान में रखेंगे जो कि हमारी सांस्कृतिक विरासत की धरोहर को पुष्पित पल्लवित करती है, बल्कि उसे सतत रूप से आगे बढ़ाती है, ठीक है? और इसी क्रम में साथियों, मेरे द्वारा आप सभी के बीच इस टॉपिक से रिलेटेड ऑलरेडी एक निबंध लिखकर बताया भी गया है कि कैसे आप इस टॉपिक से रिलेटेड एक समग्र निबंध को लिख सकते हैं। और मुझे पूरा भरोसा है साथियों आप सभी पर कि आप अवश्य ही बेहतर निबंध लिखेंगे ही लिखेंगे। तो जानते हैं साहित्य और संस्कृति से संबंधित टॉपिक की तैयारी आप कैसे करें। सबसे पहले साथियों, साहित्य संस्कृति क्या होती है? साहित्य उसे कहते हैं जिसके माध्यम से हम अपने देश की सांस्कृतिक विरासत, सामाजिक विरासत, आर्थिक विरासत, राजनीतिक विरासत, भावनात्मक विरासत, धार्मिक विरासत आदि तमाम पहलुओं को साहित्यिक माध्यम से अवगत होते हैं। और आप सभी अवगत हैं कि प्राचीन समय से लेकर आधुनिक समय तक विभिन्न साहित्यिक रचनाओं के माध्यम से, लेखों के माध्यम से, पुस्तकों के माध्यम से साहित्यकारों ने इस परंपरा को, इस धरोहर को आगे पुष्पित पल्लवित किए। इन्हीं सभी का समावेशन आपको इस टॉपिक में करना है। साथ में साहित्य और संस्कृति किस प्रकार से हमें समाज के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका के लिए उत्प्रेरित करते हैं, किस प्रकार से साहित्यकार समाज के विकास को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाने का कार्य करते हैं, किस प्रकार से साहित्य और संस्कृति हमारे भारत की जो सांस्कृतिक विरासत है उसको आगे बढ़ाते हैं, बल्कि उनकी जो कमियां हैं उनको भी इंगित करते हुए उन्हें दूर करने का सुझाव देते हैं। किस प्रकार से साहित्य और संस्कृति राष्ट्र निर्माण की विभिन्न चुनौतियों, गरीबी, बेरोजगारी, भुखमरी, आश्रय भाव, अशिक्षा, लिंग भेद, पर्यावरण प्रदूषण आदि तमाम पहलुओं से हमें अवगत कराते हैं। किस प्रकार से साहित्य संस्कृति किसी सदी को भारत की सदी बनाने के लिए एक पथ प्रदर्शन का कार्य करते हैं आदि समस्त पहलुओं को इस टॉपिक में आपको समायोजित करना है, ठीक है। और इस टॉपिक की तैयारी साथियों आप योजना पत्रिका से करेंगे। अब मैं बता चुकी हूँ कि आपको योजना पत्रिका सभी नहीं पढ़ना है, बल्कि जो टॉपिक आपसे निबंध से संबंधित है उसका ही आप अध्ययन करेंगे। अब हम आते हैं भाग एक के टॉपिक दो अर्थात सामाजिक क्षेत्र, ठीक है। सामाजिक क्षेत्र में साथियों शिक्षा आएगा, महिला सशक्तिकरण आएगा और कुछ जो सामाजिक मुद्दे हैं जैसे गरीबी, बेरोजगारी, भुखमरी, आश्रय भाव आदि, ये सारे टॉपिक आएंगे। और इन सभी के लिए साथियों आप अनिवार्य रूप से योजना जरूर पढ़ेंगे। मेरे द्वारा जो टॉपिक आप सभी को बताया गया बत्तीस, उसको आप जरूर देखेंगे साथियों। उन बत्तीस टॉपिक के माध्यम से आप इन तीनों भागों के निबंध को बहुत ही बेहतर तरीके से लिख सकते हैं। और मैं पूरा प्रयास करूंगी कि जैसे जैसे मुझे समय मिलेगा साथियों, मैं आप सभी को अवश्य ही उचित मार्गदर्शन दिलाऊँगी, ताकि आप अवश्य ही इस मार्गदर्शन के क्रम में अपने उज्जवल भविष्य का मार्ग प्रशस्त कर सकें। तो साथियों, सेकेंड पार्ट को आप योजना से तैयार करेंगे। साथ में मेरे द्वारा आप सभी को ऑलरेडी इससे संबंधित क्लासेस लिए जा चुके हैं। प्ले लिस्ट में जाइए, निबंध से संबंधित क्लासेस करिए। पूरा प्रयास होगा नए सिरे से नए स्वरूप में पुनः आप सभी के बीच, आप सभी के निबंध को समसामयिक बनाने के लिए मैं फिर से आप सभी के बीच निबंध लिखकर आप सभी को उपलब्ध कराऊँगी। अब आते हैं तृतीय टॉपिक, अर्थात जो थर्ड टॉपिक है आपका राजनीतिक क्षेत्र। साथियों, इसमें लोकतंत्र आना है, पंचायती आ जाएगा, न्यायपालिका हो जाएगा, साथ में राजनीतिक दल, दबाव समूह से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक है जो इस क्षेत्र में आते हैं और इससे रिलेटेड ऑलरेडी मैं टॉपिक आप सभी को बता चुकी हूँ, तो आप इसे ज़रूर ही तैयार करेंगे। कहाँ से पढ़ेंगे? तो सबसे बेस्ट है साथियों, पॉलिटी से संबंधित अपने ज्ञान को इस निबंध में आप इम्प्लाइट करेंगे। साथ में <coughs> कुछ जो समसामयिक गतिविधियाँ हैं उनका भी आप इसमें रूपांकन करेंगे। और मैं आ, आप सभी को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, निबंध आप किसी भी क्षेत्र में किसी भी टॉपिक पे लिख रहे होंगे, आप भारत सरकार, राज्य सरकार की तमाम योजनाओं के बारे में ज़रूर बताएंगे। ठीक है, तो राजनीतिक क्षेत्र में चाहे वो न्यायपालिका हो, चाहे लोकतंत्र हो, चाहे राजनीतिक दल हो या दबाव समूह हो या कोई अन्य विषय हो राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में, आप उसमें जो भारत सरकार, राज्य सरकार द्वारा उस टॉपिक से रिलेटेड जो योजनाएं चलाई जा रही उसका ज़रूर आप मेंशन करेंगे ही करेंगे। अब हम आते हैं टॉपिक टू, विज्ञान, पर्यावरण एवं प्रौद्योगिकी। साथियों, इस टॉपिक के लिए विवास पैनोरमा इज़ अल्टीमेट, अर्थात यदि आप इस टॉपिक पर विज्ञान और पर्यावरण प्रौद्योगिकी पर कोई निबंध लिखना चाहते हैं तो विवास का जो पैनोरमा है उसमें पर्याप्त रूप से विषय सामग्री का समायोजन किया गया है। एज वेल एज फ्रेंड, आप प्रतियोगिता दर्पण के जो कुछ महत्वपूर्ण समसामयिक पॉइंट होते हैं उसको आप अपने निबंध में समायोजित करेंगे। इसके अलावा साथियों, चूंकि यह आपके व्यक्तित्व का परीक्षण है, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा फैक्चुअल आपको नहीं लिखना है, लेकिन फैक्ट के माध्यम से ही आप अपने निबंध के विश्लेषण को आगे बढ़ाएंगे। हर एक लाइन में वे तमाम महत्वपूर्ण फैक्ट होंगे जिनके माध्यम से आप अपने विश्लेषण को और भी पुष्पित पल्लवित करेंगे। साथ में साथियों, इस लेख में भी चूँकि ये वैज्ञानिक है, बावजूद आप मानवतावादी ह्यूमन अप्रोच अवश्य ही अपनाएंगे। विदाउट ह्यूमन अप्रोच आप बेहतर निबंध में नंबर, ये निबंध में बेहतर अंक प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो आप अवश्य ही आप हर एक पैराग्राफ में मानवतावाद की झलक आपकी होनी चाहिए। विज्ञान क्यों एक आविष्कारक के रूप में, एक वरदान के रूप में कार्य कर रहा है, हमारे जीवन को कैसे विज्ञान ने एक नई दिशा, नई सोच, नए विकास के मार्ग को प्रशस्त किया है, किस प्रकार से विज्ञान ने उन तमाम चुनौतियों को दूर करने का प्रयास किया है जो कभी हम सोचे भी नहीं थे, आदि तमाम पहलुओं को आप इस टॉपिक में समायोजित करेंगे। अब हम आते हैं आर्थिक क्षेत्र। साथियों, आर्थिक क्षेत्र में भारत के आर्थिक उदारीकरण, निजीकरण, भूमंडलीकरण और जो भी आर्थिक सुधार हुए उससे संबंधित बिंदु इसमें आएंगे। साथ में कुछ महत्वपूर्ण भारत सरकार की जो आर्थिक नीतियाँ होती हैं उससे रिलेटेड प्रश्न इस टॉपिक से पूछा जा सकता है। तो आज इन सभी तैयारियों के लिए आप योजना का कुरुक्षेत्र पढ़ेंगे, योजना पढ़ेंगे और कुरुक्षेत्र पढ़ेंगे, ये दो चीज़ आप ज़रूर पढ़ेंगे। तीसरा टॉपिक हम करते हैं कृषि और व्यापार। कृषि व्यापार के लिए साथियों योजना पत्रिका साथ में कुरुक्षेत्र पत्रिका पढ़े बहुत है और मुझे पूरा भरोसा है इस टॉपिक को तैयार करने के लिए आप लोगों को बहुत ज़्यादा परिश्रम करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम लोग, हमारा जो भारत है वो कृषि प्रधान देश है, तो कृषि पर लिखने में निश्चित रूप से किसी को कोई समस्या होने वाली नहीं है। पर्याप्त मटेरियल है, पर्याप्त सोच है, पर्याप्त हम लोग उसमें ही रहे हैं, देखे हैं, समझे हैं, तो इस टॉपिक को लिखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। और चूँकि वर्तमान में कृषि का जो परिप्रेक्ष्य है वो काफ़ी चुनौतियाँपूर्ण है और ये काफ़ी संवेदनशील विषय इस समय हो गया है, तो सो लिखने से पहले आपको हर पैराग्राफ में बहुत ही सोचना होगा कि आपको क्या लिखना है और क्या नहीं लिखना है। इन तमाम बिंदुओं को सोचते हुए इस टॉपिक को आपको कवर करना है। मैं पूरा प्रयास करूंगी एक निबंध आप सभी के बीच लिखकर दिखाने को कि इस टॉपिक पर आप कैसे एक समग्र निबंध लिख सकते हैं। अब हम आते हैं तीसरे टॉपिक, और वो है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। साथियों, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम के अंतर्गत भारत की विदेश नीति, भारत की पड़ोसी देशों के साथ संबंध, भारत का महाशक्तियों के साथ संबंध, यूएनओ आदि से संबंधित प्रश्न एक पूछे जाएंगे निबंध, या कोई ज्वलंत अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण हो उससे संबंधित एक टॉपिक पूछा जाएगा। मेरे द्वारा आप सभी को इस टॉपिक से रिलेटेड लगभग तीन से चार टॉपिक दिए गए हैं। यदि आप उसको अच्छे से तैयार करते हैं तो निश्चित रूप से आप बेहतर तरीके से अपने निबंध को लिखेंगे। अब हम आते हैं प्राकृतिक आपदा। प्राकृतिक आपदा के अंतर्गत साथियों भूस्खलन, चक्रवात, बाढ़, सूखा, भूकंप सभी आते हैं। और यदि आप इस टॉपिक को ज्योग्राफी से तैयारी करते हैं, खासतौर पे एनसीईआरटी से, क्योंकि जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, जब तक आपका फैक्ट क्लियर नहीं होगा, तब तक आप इस टॉपिक को बेहतर ढंग से नहीं लिखेंगे। साथ में साथियों योजना में लगभग हर दो साल पे एक बार प्राकृतिक आपदा से रिलेटेड एक टॉपिक निकाल ही दिया जाता है। एक उसका विशेषांक प्राकृतिक आपदा पर ही होता है। तो आप ज़रूर योजना पत्रिका अथवा कुरुक्षेत्र पत्रिका को इस इस टॉपिक से क्लियर करेंगे। अब आते हैं तीसरे साथियों, जो तीसरा टॉपिक है वो है राष्ट्रीय विकास योजना। राष्ट्रीय विकास योजना का तात्पर्य है कि भारत सरकार, राज्य सरकार द्वारा जो योजनाएँ चलाई जाती हैं, जो खासी चर्चा होती है, जैसे कि आपका मनरेगा हुआ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना हुआ या अन्य कोई योजना हुआ, इस एक स्पेशल योजना पर निबंध पूछा जा सकता है। मैं आप सभी को बताई हूँ कि बहुत आप सभी को इस टॉपिक पर परिश्रम करने की आवश्यकता नहीं है। उसका कारण है साथियों कि आप किसी भी योजना पर यदि लिख रहे होंगे तो उसकी महत्वपूर्ण विशेषता होती है, योजना कब शुरू की गई, उस योजना का मूल उद्देश्य क्या है, ये आप जानिए। उसके बाद जितने भी फैक्ट हैं लगभग वही होते हैं कल्याणकारी योजनाएँ, भारत के सामाजिक आर्थिक परिप्रेक्ष्यों को विकास, तीन तमाम पहलू को जोड़ते हुए आप इस टॉपिक को कवर करेंगे। प्लस उस योजना के क्रियान्वयन में कौन कौन सी ऐसी बाधक तत्व हैं उसको भी रूपांकन करेंगे। उस बाधक तत्व को कैसे दूर करें, उन तमाम चीज़ों को आप अपने इस निबंध में लिखेंगे। साथियों, शीघ्र शीघ्र मेरे द्वारा इस टॉपिक को आप सभी के बीच कवर कराना है और मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी निबंध लिखने का अभ्यास आरंभ कर दिए होंगे। साथियों, यदि आप समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा 2021 में शामिल होने वाले हैं तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि आप अभी से एक निबंध लिखना आरंभ कर दें। जब तक आप अभी से एक निबंध लिखना आरंभ नहीं करेंगे तब तक आप अपनी तैयारी को संपूर्ण आयाम नहीं देंगे। आप ये सोचेंगे कि नहीं, पहले प्रारंभिक परीक्षा में पास कर लूँ, उसके बाद मैं तैयारी करूँगा, तो फिर साथियों समय कब रेत की तरफ फिसल जाएगा आप सोच भी नहीं सकते हैं। और यदि हर सप्ताह एक निबंध लिखने का अभ्यास जारी कर लिए तो अवश्य ही आप बेहतर निबंध लिखने में सक्षम हो जाएँगे। साथियों, आप सभी द्वारा लगातार निबंध को उपलब्ध कराया जा रहा है। समय अभाव के कारण मैं अभी आप सभी के निबंध को जांच नहीं कर पा रही हूँ। इसके बावजूद मैं पूरा प्रयास करती हूँ कि आप सभी जो नया पहले at the rate Gmail dot com email पर निबंध उपलब्ध कराते हैं उसको मैं समयांतर्गत जांच कर आप सभी का उत्तर उपलब्ध कराऊं। अर्थात क्रम में साथियों, बहुत से आप सब आप सभी द्वारा उपलब्ध कराए गए निबंध को मैं जांच भी रही हूँ और उसका उत्तर भी बता रही हूँ कि इसमें क्या कमियाँ हैं, क्या उसमें खूबियाँ हैं, और यदि निबंध अच्छा है, प्रयास अच्छा है तो गुड का मेंशन करके आप सभी को अवगत कराती हूँ। तो आप यदि यह परीक्षा देने वाले हैं तो आप ज़रूर अभी से एक निबंध जरूर लिखना आरंभ करें। साथियों, शीघ्र शीघ्र पुनः मेरे द्वारा आप सभी को भी महत्वपूर्ण टॉपिक बताए जाने हैं इस एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, अर्थात समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा के दृष्टिगत, ताकि आप अभी से उन तमाम महत्वपूर्ण निबंधों की तैयारी करें जो कि आप सभी के लिए बेहद ज़रूरी है। साथियों, इसी आशा विश्वास के साथ मैं Seema Gupta आज फिर से आप सभी को कहूँगी कि निबंध की तैयारी के लिए आप अवश्य योजना कुरुक्षेत्र, साथ ही आप समाचार पत्र के एडिटोरियल को अवश्य ही अध्ययन करें, लेकिन सारी पत्रिकाओं को नहीं पढ़ना है योजना कुरुक्षेत्र को, जो टॉपिक से रिलेटेड है बस उसको पढ़ेंगे, क्योंकि अभी आपके पास इतना समय नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा अनावश्यक विषय सामग्री पर फोकस करें। आप टू द पॉइंट उसी पर मेहनत करें जिससे आप सहजता के साथ इस परीक्षा में पास हो जाएं। साथियों, अभी से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक, अवश्य ही आप सफल होंगे। नमस्कार।